वेरी गुड मॉर्निंग बच्चा पार्टी। आज हम बात करेंगे कोई भी आपके पास एक फंक्शन होगा, उस फंक्शन का Domain डिफाइन नहीं होगा। इससे पहले क्या था कि एक फंक्शन एफ था और यहाँ लिखा था ए टू बी। तो यहाँ पता था कि जब फंक्शन है ये तो ये ए जो है इसके ऑल एलिमेंट्स ए के Domain होते थे। अब यहाँ वो ए नहीं गिवन होगा, राइट है, क्लियर है। तो अब आपको ये बताना ये Domain से क्या होगा। फिर Range तो आपको पता ही है कि आप कुछ पुट करते हैं जो आउटपुट निकल कर आता है वो Range होती है। तो यहाँ ए ही नहीं पता होगा तो उसको कैसे निकालेंगे। एक मैकेनिज्म समझें आप, ये एक मशीन है जो हमने दिखा रखी है, ये इसके अंदर एफ एक्स कोई फंक्शन है जो ऑपरेट करेगा आने वाली वैल्यू को, और ऑपरेट कर, करने के बाद आउटपुट निकल कर आएगा। वो जो आउटपुट निकल कर आएगा वो सारे क्या कहलाएंगे, आपके Range कहलाएंगे बेटा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि एक्स की यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है, यानी एक्स की वैल्यू कैसी रखनी है आपको, रियल वैल्यू रखनी है। अब रियल वैल्यू का मतलब क्या होता है, <clears throat> real value का मतलब होता है बेटा रियल नंबर्स, यानी कि रियल नंबर में क्या होता है, रैशनल और इरेशनल, यानी कि डेसिमल वाले नंबर भी, पॉइंट वाले भी, नेगेटिव वाले भी, है ना, ये सारे रैशनल प्लस इरेशनल नंबर का कलेक्शन रियल नंबर कहलाता है। अब यहाँ सोचने की बात क्या है कि मानो कोई फंक्शन लिखा है आपके पास और यहाँ आप रियल वैल्यू पुट कर रहे हैं, तो क्या ज़रूरी है कि आउटपुट में हमेशा रियल वैल्यू आए? बेटा रियल वैल्यू ही आनी चाहिए, आनी चाहिए, वही आप इनपुट डालेंगे। अगर आपने यहाँ कुछ पुट ऐसा किया कि आउटपुट जो है आपका रियल वैल्यू नहीं निकल कर आ रहा, इसका मतलब उस वैल्यू को आप कंसीडर ही नहीं करेंगे, वो आपके Domain का पार्ट नहीं होगा। यही इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब रियल वैल्यू फंक्शन का मतलब यही होता है कि आप रियल वैल्यू पुट करें और आउटपुट आपका रियल नंबर आना चाहिए। तो क्या कुछ ऐसे नंबर हो सकते हैं जिसमें आप रियल नंबर पुट करें आउटपुट रियल नंबर नहीं आए? बिल्कुल हो सकते हैं। यही तो कंडीशन है ये। अब वही तो आपके पास पूछा गया है कि Domain का मतलब ऐसी कौन कौन सी वैल्यूज होती है जिसके अंदर आप इनपुट करें और आउटपुट हमेशा कैसा आ जाए, रियल नंबर। यही Domain, Domain जो है इसी बात पर डिपेंड करेगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए हमने एफ एक्स लिखा हुआ है two x square plus one, यानी कि जो आपके पास मशीन है उसके अंदर जो ऑपरेशन कर रहा है वो कर रहा है two x square plus one. अब यहाँ देखो एक्स के रियल वैल्यू कुछ भी डालिए, यहाँ पर ध्यान देना, एक्स की कुछ भी वैल्यू डालिए कोई प्रॉब्लम नहीं, प्लस डालो, माइनस डालो, रैशनल डालो, इरेशनल मतलब रैशनल इरेशनल कुछ भी डालिए, आपके पास यहाँ जो एक वैल्यू आएगी वो एक यूनिक होगी। वो कैसी वैल्यू आएगी आपकी, एक रियल नंबर निकल कर आएगा, आएगा रियल नंबर निकल। इसका मतलब यहाँ एक्स में कोई बाउंडेशन नहीं है, यानी कि एक्स की कोई भी रियल वैल्यू डालिए आपका आउटपुट हमेशा कैसा आएगा, रियल नंबर ही आएगा। तो ऐसी पोजीशन में जब आपके पास एक्स की एक्स जो पुट कर रहे हैं वहाँ ऑल रियल वैल्यू पुट करेंगे और ऑल रियल वैल्यू के लिए आउटपुट भी रियल आ रहा है, it means आपका जो इनपुट है यानी Domain वो होगा क्या, रियल नंबर होगा, ठीक है। इसे मैंने क्या लिख दिया, Domain लिख दिया, क्लियर है। आगे देखेंगे कुछ ऐसे भी आएंगे वैल्यू। आगे नेक्स्ट लिखो, देखो F x is equal to मैंने लिखा one upon x minus one, एक फंक्शन लिख दिया। अब यहाँ आप देखिए, आप यहाँ इनपुट क्या करेंगे, मैंने कहा इनपुट मतलब एक्स में वैल्यू पुट करनी है। क्या एक्स की ऑल रियल वैल्यू के लिए ये आउटपुट जो आपका निकल कर आएगा वो रियल होगा? सोच के देखिए, समझ रहे बेटा।
क्या रियल होगा? देखिए तो हमने देखा कि सर यहाँ अगर x की वैल्यू आपने गलती से टू पुट कर दिया तो यहाँ टू पुट करने पर आपका रिजल्ट क्या होगा बेटा, one upon two minus two, यानी वन अपॉन जीरो हो गया। और बेटा वन अपॉन जीरो को कहते हैं नॉट डिफाइन, इनफाइनाइट, यानी कि ये तो फंक्शन ही डिफाइन नहीं हो पाया। इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि ये फंक्शन में x की वैल्यू टू को छोड़कर, यानी एक्सेप्ट टू, कोई भी x की रियल वैल्यू डालिए उसके लिए आपके पास आउटपुट कैसा आएगा, एक रियल नंबर ही आएगा। बट x की वैल्यू टू डालने पर इसका आउटपुट कोई रियल वैल्यू नहीं आ रही है, ये इनफाइनाइट आ रही है, यानी नॉट डिफाइन आ रही है। इसे ही कहते हैं कि फंक्शन आपका टू पर डिफाइन नहीं कर रहा है, जबकि क्वेश्चन है कि ऑल रियल वैल्यू पर डिफाइन करना चाहिए। इट मीन्स क्या हुआ कि हम टू को छोड़कर इनपुट कुछ भी डाल सकते हैं एक्सेप्ट टू। तो मैंने लिखा here we put x equal to two, F two की value one by zero and not define आ रहा है, यानी it is not a real value, ठीक है, यानी डिफाइन ही नहीं हो रहा है। और फंक्शन डिफाइन का मतलब है उसकी एक यूनिक रियल वैल्यू आनी चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक्स में दो को छोड़कर कुछ ही पुट कर दीजिए, ऑल रियल वैल्यू आएगी। तो इसका डोमेन क्या हो जाएगा बेटा, ऑल रियल वैल्यू, उसमें माइनस करना है टू को, ओनली टू है, इस तरह से लिख देना है। तो ये जो लिखा हुआ है ये इसकी डोमेन। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो फंक्शन है ये हर एक एक्स की वैल्यू, हर एक रियल वैल्यू के लिए डिफाइन करेगा, बट अगर टू को छोड़ दिया जाए तो, क्योंकि टू पर फंक्शन आपका कैसा हो रहा है, इनफाइनाइट हो रहा है। क्लियर, तो यही इसकी डोमेन होगी। आगे आगे देखिए, तो मैंने यही लिखा कि इसका डोमेन क्या लिखा, आप इस तरह से लिख सकते हो कि f x is define for all real value except two. Except two को मतलब टू को रियल में से माइनस करो, आर का मतलब होता है रियल वैल्यू, रियल नंबर्स, इसमें से माइनस कर दिया मैंने ओनली टू एलिमेंट्स को, तो करली ब्रैकेट यूज़ कर देना, ठीक है बेटा, यही डोमेन होगा। नेक्स्ट चलिए, अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ आपके पास f x is equal to x square minus four. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब यहाँ एक प्रॉब्लम है कि क्या एक्स की ऑल रियल वैल्यू के लिए ये वैल्यू हमेशा डिफाइन करेगी। अब देखो डिफाइन में दो चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर मान लीजिए आपके पास डिनोमिनेटर में कोई पॉलीनोमियल दे रखा है तो उसकी वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, जीरो नहीं होनी चाहिए। और अगर रूट में दे रखा है तो रूट में यहाँ पूछ रहा है कि एक्स बिलोंग्स टू आर, मैंने कहा आउटपुट भी आपका रियल आना चाहिए, यानी कि रियल वैल्यू। तो यहाँ एक नया कॉन्सेप्ट आएगा जो आपको ध्यान दिया होगा, अगर रूट में कोई नेगेटिव वैल्यू आ जाती है, जैसे रूट माइनस थ्री आ गया या रूट माइनस फाइव आ गया, इस तरह रूट में माइनस आती है तो ये बेटा रियल वैल्यूज नहीं होती, इन्हें अनरियल वैल्यू कहते हैं। और आप पढ़ेंगे इलेवंथ क्लास में कॉम्प्लेक्स नंबर में तो इसे इमेजिनरी वैल्यू कहते हैं, ठीक है, समझ आ रहे बेटा। यानी रूट में अगर नेगेटिव वैल्यू आ रही है तो उसे इमेजिनरी कहते हैं, रियल वैल्यू नहीं होती वो। तो यहाँ देखिए क्या एक्स की कुछ भी वैल्यू पुट करें ये हमेशा रियल वैल्यू आएगा? नहीं आएगा बेटा, क्योंकि जैसे ही एक्स की वैल्यू आपने टू, टू से बड़ा रखेंगे, टू का से बड़ा मतलब टू पॉइंट समथिंग, देखो ध्यान रखना रियल वैल्यू की बात कर रहा है, यानी थ्री पे पहुंच जाए आप, टू पॉइंट समथिंग कुछ भी रखेंगे तो जैसे टू से बड़ा वैल्यू रखेंगे डेफिनेटली ये वैल्यू फोर से बड़ी आएगी। जब ये फोर से बड़ी आएगी तो इसमें माइनस करेंगे तो पॉजिटिव आएगा। क्लियर यहाँ तक, मतलब टू से टू रखो, टू रखेंगे तब भी क्या आएगा, ये जीरो आएगा, यानी कि टू रखेंगे या टू से बड़ा रखेंगे जीरो आएगा। अब आप रियल वैल्यू की बात कर रहा है तो रियल नंबर तो नेगेटिव में होते हैं, तो माइनस टू है और इससे अगर इधर रखेंगे छोटी वैल्यू रखेंगे माइनस टू से, तब भी एक्स का स्क्वायर और पॉजिटिव बनेगा, तब भी ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी।
बट टू और माइनस टू और टू के बीच की कोई वैल्यू यहाँ रखेंगे तो उस पोजीशन में बेटा इसकी वैल्यू कैसी बन जाएगी, नेगेटिव बन जाएगी। ध्यान रखना रियल नंबर की बात कर रहे हैं कि टू से थ्री पहुंच जाएं, क्योंकि टू और थ्री के बीच में तो इनफाइनाइट नंबर होते हैं। सर टू पे तो ठीक है, ये टू पे सर ये जीरो बन जाएगा, कोई बात नहीं, रूट जीरो मतलब जीरो लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपने टू से छोटी वैल्यू रखी, एग्जाम्पल के लिए आपने वन ही रख दिया, तो वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन माइनस फोर क्या लग रहा है, रूट वन माइनस फोर क्या है, माइनस थ्री का रूट कैसा आ गया, इमेजनरी नंबर है। इसका मतलब एक्स की जो आपने रियल वैल्यू पुट करी वन, इसके लिए आउटपुट आपका रियल नहीं आ रहा। लेकिन कंडीशन की मैंने बताया था ऊपर मशीनरी के अंदर, इनपुट रियल डालें तो आउटपुट भी रियल आना चाहिए, ये माइनस थ्री वन पे नहीं आ रहा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप माइनस टू, देखो आपने पढ़ा हुआ सेट्स के अंदर इस तरह ब्रैकेट होता ही हो, ये इस ब्रैकेट को मतलब कहते हैं ओपन ब्रैकेट, ठीक है। ओपन का मतलब है कि इस माइनस टू इसमें इंक्लूड नहीं है ना टू इंक्लूड है, मतलब माइनस टू से जस्ट बड़ी और टू से जस्ट छोटी वैल्यू इसके अंदर डालेंगे तो ये वैल्यू हमेशा कैसी बन के आएगी, रूट के अंदर नेगेटिव बन के आएगा, यानी इमेजनरी बन के आएगा। यानी कि ये है तो रियल वैल्यू लेकिन आउटपुट आपका इनके लिए रियल नहीं आ रहा, तो इसमें मतलब इनको छोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा आप कुछ भी वैल्यू पुट करेंगे तो वो आपका पास आउटपुट रियल ही आएगा। क्लियर। अब ये वैल्यू मैंने कैसे निकाली, अभी तो मैंने ट्राई किया है, आपको पुट करके देखा है, लेकिन मैं प्रोसेस बताऊंगा नीचे किस तरह निकलेगा। आप इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम माइनस टू कॉमा टू देखा ना, ओपन ब्रैकेट लगा हुआ है, ओपन का मतलब ओपन मतलब माइनस टू इंक्लूड नहीं है, मतलब माइनस टू रख सकते हो, और ये टू भी इंक्लूड नहीं है, टू भी रख सकते हो, लेकिन माइनस टू से टू के बीच की कोई भी वैल्यू पुट करेंगे तो रूट में जो वैल्यू है वो नेगेटिव आएगी। नेगेटिव का मतलब वो आउटपुट आपका रियल नहीं आया, रियल नहीं आया तो इस पर ये डिफाइन नहीं करेगा। It means इसमें आप क्या रख सकते हैं बेटा, इसको छोड़कर, किसको, माइनस टू से टू और ये क्लोज ब्रैकेट, यानी माइनस टू से बड़ी और टू से छोटी वैल्यू को छोड़कर आप कुछ भी रख सकते हो, यानी ऑल रियल वैल्यू रख सकते हैं, लेकिन माइनस करना है इसको, इसको माइनस करना है, तो यही आपका क्या बन जाएगा, डोमेन। अब हम बताएंगे आगे जाकर कि इस तरह वैल्यूज़ कैसे निकलेगी, ठीक है। <clears throat> वैसे यहाँ तो आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, मैंने यही लिख दिया इस वैल्यू को। अब नेक्स्ट लिखा है नीचे देखो, एक्स सेम वही क्वेश्चन है, बस थोड़ा चेंज कर दिया मैंने। एक्स स्क्वायर माइनस फोर था, ये न्यूमरेटर में था, अब ये डिनोमिनेटर में आ गया। तो इसका मतलब पहली कंडीशन तो वही है सर, माइनस टू से और टू के बीच की कोई भी वैल्यू पुट करेंगे ये नेगेटिव आएगा, राइट। तो ये वैल्यू तो होनी नहीं चाहिए। तो क्या यहाँ माइनस टू रख सकते हैं क्या, जैसे हमने ऊपर वाले में रखा था। यहाँ अगर माइनस टू रख दिया तो माइनस टू का स्क्वायर बन जाएगा फोर, फोर माइनस फोर का जीरो, तो जीरो का रूट जीरो, तो वन बाई जीरो आ जाएगा। और वन बाई जीरो का मतलब नॉट डिफाइन, ये भी नहीं डिफाइन कर पाएगा। इसका मतलब यहाँ पर तो आप माइनस टू भी नहीं रह सकते और यहाँ टू भी नहीं रह सकते, यानी माइनस टू और टू की कोई भी बीच की वैल्यू नहीं आएगी इसके अंदर। इसलिए यहाँ क्या लगा दिया मैंने, क्लोज ब्रैकेट, यानी कि इंक्लूड है ये। तो इनको छोड़कर सभी वैल्यू पर ये रियल वैल्यू आउटपुट निकालेगा। तो इसका मतलब डोमेन क्या बन जाएगा, इसका आर माइनस और ये ब्रैकेट बन जाएगा। समझ पा रहे हो बेटा, ये कैसे निकलेगा उसका तरीका बताऊंगा। अभी तो यहाँ आप हिट एंड ट्रायल से ही देख सकते हैं।
नेक्स्ट, अब क्वेश्चन आया ये next four root four minus x square ये लिखा हुआ है। अब आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि क्या एक्स की कुछ भी वैल्यू रखें ये ऑल रियल आएगा? नहीं आएगा बेटा, क्योंकि जैसे ही एक्स स्क्वायर की वैल्यू चार से बड़ी हो जाएगी तो इसका मतलब ये वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी और फोर में से माइनस करेंगे इस वैल्यू को और ये बड़ी वैल्यू होगी तो ये आपके पास होल रूट नेगेटिव में आया तो इमेजिनरी आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने आपका सपोज करो थ्री रख दिया तो ये बन जाएगा फोर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन का रूट क्या बन जाएगा, माइनस फाइव का रूट, इमेजिनरी आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, ये मैं बता रहा हूँ, आगे बताऊंगा कैसे निकालते हैं। इसका मतलब अगर आपने चार दो से बड़ी वैल्यू रख दी, यहाँ दो से बड़ी वैल्यू टू पॉइंट समथिंग रख दिया तो वो चार से बड़ा आएगा और चार में से माइनस करेंगे नेगेटिव आ जाएगा। टू से जस्ट टू से टू टू तो रख सकते हो, टू रखने से क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा और ये न्यूमरेटर में न्यूमरेटर में जीरो आ सकता है बेटा, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आ सकता। तो टू से बड़ी वैल्यू रखने पर ये आपके पास पूरा नेगेटिव बन जाएगा। अब सब टू से बड़ी, अब ये रियल नंबर है, इसका मतलब माइनस टू से छोटी भी रखेंगे आप, minus two minus three minus four, तब भी ये स्क्वायर लग रहा है तो पॉजिटिव बनेगा ये तो, तो इसका मतलब फोर माइनस समथिंग करेंगे फिर ये नेगेटिव आ जाएगा। इसका मतलब माइनस टू से छोटी और टू से बड़ी वैल्यू जब रखेंगे तो ये रूट वाली वैल्यू इमेजिनरी आ रही है, जबकि आउटपुट कैसा आना चाहिए रियल नंबर, इसलिए ये वैल्यू यहाँ डिफाइन नहीं करेगी, यानी माइनस टू से छोटी और टू से बड़ी वैल्यू, ठीक है। इनको छोड़कर जो ऑल रियल वैल्यूज़ आप रखेंगे तो ये हमेशा पॉजिटिव आएगा। इसे कैसे लिखते हैं बेटा, मैंने ये लिखा है इसमें कि एक्स की वैल्यू अगर आपने टू तो रख सकते हो, जीरो आ रहा है और न्यूमरेटर में जीरो आ सकता है, ध्यान रखना, यानी टू से बड़ा रखा या एक्स की वैल्यू आपने माइनस टू से छोटा रखा तो तब f x not real value function आ रहा है, मतलब इनको छोड़कर आप रख सकते हो। तो क्या लिखेंगे इसको, इसे लिखेंगे एफ एक्स डिफाइन ऑन, कहाँ डिफाइन करेगा फिर, इसका मतलब एफ एक्स डिफाइन करेगा इसको इन दोनों के बीच में, यानी माइनस टू और टू के बीच में डिफाइन कर सकता है ये, ठीक है। इमेजिनरी वैल्यू नहीं आएगी, रियल वैल्यू आएगी माइनस टू के टू के बीच, इसको छोड़ दो, आप समझ पा रहे हो। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि ऑल रियल वैल्यू तो हटा देंगे, माइनस कर देंगे किसको, माइनस टू से छोटी वैल्यू, यानी कि माइनस टू से छोटी कहाँ तक, इन्फाइनाइट तक, ऐसे लिखेंगे। यूनियन टू से बड़ी वैल्यू, इसको इस तरह लिखेंगे। आपने सेट मेरा वीडियो देखा होगा, इसके अंदर सेट्स के अंदर बता रखा है इस तरह ब्रैकेट लगाना, ठीक है, बात समझ पा रहे हो। इसका मतलब क्या हुआ, एक नंबर लाइन है, यहाँ आपके पास माइनस टू है बेटा, यहाँ टू है, टू से बड़ी वैल्यू छोड़ दो, ये छोड़ दिया, टू तो ले सकते हैं क्योंकि जीरो आ सकता है न्यूमरेटर के अंदर, मतलब टू तो आ सकता है, मतलब टू से बड़ी वैल्यू छोड़ दो और माइनस टू से छोटी वैल्यू छोड़ दो। इनको छोड़ने के बाद क्या बच गया बेटा, यही तो वैल्यू बच गई, यही आपके पास क्या बन जाएगा डोमेन, क्योंकि इन्हीं वैल्यू पर ये डिफाइन करेगा। डिफाइन का मतलब इन्हीं वैल्यू पर इनका आउटपुट रियल वैल्यू आएगा। ओके बेटा, चलिए आगे चलते हैं। तो इस तरह से यहाँ यही क्वेश्चन दिया है, नीचे मैंने दे दिया इसको डिनोमीटर में। अब डिनोमीटर में आ गया, डिनोमीटर में क्या नहीं आना चाहिए, जीरो भी नहीं आना चाहिए। इसका मतलब यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस टू और टू, है ना, माइनस टू और टू, और यहाँ क्या आएगा ओपन ब्रैकेट, इस पर डिफाइन करेगा। मतलब क्या हुआ बेटा इसका, इसका मतलब ये हुआ कि अगर माइनस टू यहाँ लिख दिया, टू यहाँ लिख दिया, इसका मतलब ये टू पे भी ये वैल्यू नीचे जीरो बन रही है, तो नीचे जीरो नहीं बनना चाहिए, तो टू भी नहीं होना चाहिए, इससे बड़ा भी नहीं होना चाहिए, माइनस टू भी नहीं होना चाहिए, इससे छोटा भी नहीं होना चाहिए। इसका मतलब इसके बीच की वैल्यू होनी चाहिए, बीच की वैल्यू मतलब माइनस टू और टू के बीच में, ये इसका डोमेन इस पर ही डिफाइन करेगा, तो इस पर ही इसकी वैल्यू कैसी आएगी, रियल वैल्यू आएगी। ओके बेटा, ये कैसे निकालते हैं इनको बताएंगे, समझ में आ रहा है बेटा। अब देखिए जैसे हमने यहाँ करा how to find domain, बात वही है बस, अब वो आप समझ गए तो आगे चलते हैं। जैसे यहाँ आपके पास एफ एक्स एक फंक्शन दे रखा है, अब आपको बताना ये इसका डोमेन क्या है। मैंने क्या बताया डोमेन, डोमेन का मतलब एक्स की ऐसी वैल्यूज़ जो ऑल रियल वैल्यूज़ जिसे पुट करने पर ये हमेशा रियल आना चाहिए। तो क्या इसके अंदर एक्स की सारी वैल्यू पुट करने पर रियल आएगा? देखिए अलर्ट हो जाना है। अगर आपके पास रैशनल रैशनल क्या आ जाता है आपके पास, रैशनल पॉलिनोमियल सबके पास आ गया तो अलर्ट हो जाना है, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, क्या ठीक है। तो यहाँ देखिए एक्स यहाँ कुछ भी रखेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहाँ खतरा है। यहाँ आपके पास अगर एक्स की वैल्यू सपोज करो आपने रख दिया माइनस वन बाई टू, तो क्या बन जाएगा ये माइनस वन बाई टू रखने से ये बन जाएगा माइनस वन प्लस वन क्या है जीरो, यानी कि समथिंग अपॉन जीरो, क्या बचेगा बेटा नॉट डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। अब ये मैंने कैसे निकाला, इसका एक सिंपल तरीका है बेटा। अगर आपके पास फ्रैक्शन में कोई चीज़ आ रही है, इसका मतलब ये पॉलिनोमियल्स है, बिल्कुल पॉलिनोमियल्स है, इसका मतलब ये वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, बस जहाँ ये जीरो होगी वहाँ डिफाइन नहीं करेगा। तो क्या करेंगे कि फंक्शन हम लिखेंगे एफ एक्स, लिखा ना f x define all real value except this is not equal to zero, तो इससे two x plus one is not equal to zero लिखेंगे। तो two x is equal to क्या आ गया बेटा, वन को इधर लेकर माइनस, सिंपल सोल्व करेंगे तो x is not equal to minus one by two. इसका मतलब एक्स की वैल्यू जो है माइनस वन बाई टू को छोड़कर सभी पर ये डिफाइन करेगा। तो इसको छोड़ देंगे तो इसका मतलब ऑल रियल वैल्यू माइनस कर देंगे हम इसको minus one by two, this is called domain. Okay बेटा, आगे चलो। अब रूट का मैंने कहा था कि आपको हिट एंड ट्रायल नहीं लगाना, सीधा तरीका बताएंगे। एफ एक्स ये है, अब हमें पता है कि एक्स की सारी वैल्यू के लिए क्या ये रूट आ रहा है, रूट आ रहा है, रूट का मतलब इमेजिनरी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ जैसे आपने एक्स की वैल्यू वन रखी तो ये इमेजिनरी आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि इमेजिनरी नहीं होना चाहिए, इस रूट की वैल्यू कैसी आनी चाहिए आपकी, पॉजिटिव आनी चाहिए। तो करने का तरीका क्या है, इसका मतलब ये है कि रूट के जो अंदर वैल्यू है वो आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है, greater than equal to zero. अगर ये न्यूमरेटर में है तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू लगेगा, और ये डिनोमिनेटर में चला जाता है ये वैल्यू, तो इसका मतलब इक्वल टू भी नहीं आएगा, क्योंकि इक्वल टू जीरो आने के बाद ये नॉट डिफाइन हो जाएगा। लेकिन न्यूमरेटर में क्या होगा बेटा कि ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। तो वैल्यू कैसे निकालते हैं ये मैं बता रहा हूँ आपको। तो अब क्या करना है, x square minus four root आ रहा है, इसका मतलब ये ग्रेटर देन इक्वल टू भी लिख सकते हैं, क्योंकि न्यूमरेटर में जीरो होना चाहिए, ऐसा लिख दिया मैंने, ठीक है। इसके बाद मैंने इसका फैक्टर बनाया, तो फैक्टर बनाने के बाद क्या आया बेटा, ये x plus two x minus two greater than zero आया, ठीक है। अब आगे इलेवंथ में पढ़ेंगे इनइक्वलिटीज, उसके अंदर एक लंबा प्रोसेस है, वहाँ से क्लियर होगा फंडा, लेकिन आप उसकी ज़रूरत नहीं है। अब एक सिंपल तरीका बता रहे हैं, बहुत आसान रास्ता। क्या करेंगे, ये आ गया, आने के बाद एक नंबर लाइन बना लेंगे, ऐसे बनाया। अब देखो इस ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो किया तो ये आया माइनस टू, इसको इक्वल टू जीरो किया, जीरो नहीं तो ये आएगा टू, यानी आपके पास एक्स की दो वैल्यू आई माइनस टू और टू। एक बेटा एक नंबर लाइन बना लेंगे, नंबर लाइन में यहाँ इन्फिनिटी लिख देंगे, इधर माइनस इन्फिनिटी लिख देंगे। ये माइनस टू छोटा नंबर है, ये बड़ा नंबर है, छोटे नंबर को यहाँ लेफ्ट में लिख दिया, बड़े नंबर को राइट में लिख दिया। क्लियर है तक? ऐसा करने के बाद एक काम करना है, देखो यहाँ एक्स का साइन क्या है पॉजिटिव, यहाँ भी क्या है पॉजिटिव। तो आप क्या करना कि इस इंटरवल के अंदर यहाँ पॉजिटिव का साइन, फिर अल्टरनेटिव साइन लगाना, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, बस ऐसा लगाना है। क्लियर है? लगा दिया। लगाने के बाद क्या देखना है, कौन सा आंसर आएगा इसमें से। देखो यहाँ ये मैंने कर रखा है, आपने यहाँ से वैल्यू निकाली है ना, तो यहाँ क्या लिखा है greater than equal to zero, greater than equal to zero का मतलब पॉजिटिव वैल्यू। तो पॉजिटिव कहाँ से कहाँ तक आ रहा है, पॉजिटिव बेटा यहाँ से यहाँ तक आ रहा है, टू से इधर तक, और इसके इधर आ रहा है, इधर तो नेगेटिव आ रहा है, तो इसको छोड़, इसका मतलब इसको छोड़कर सभी पे पॉजिटिव आएगा यहाँ से यहाँ तक। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा बेटा, ये आएगा, इंटरवल में लिखना है इसको, सेट्स में पढ़ा होगा कि माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू को ये छोटा है, ठीक समझ रहे हो, ये बड़ा है, और यहाँ इन्फिनिटी तरफ हमेशा ओपन ब्रैकेट आएगा। अब ये न्यूमरेटर में है तो न्यूमरेटर में जीरो आ सकता है, इसका मतलब है बिग ब्रैकेट यूनियन टू से इन्फिनिटी ऐसा लिखेंगे, इन्फिनिटी तरफ ओपन आएगा हमेशा। टू लिख रखा है, इसका टू तो रख सकते हैं क्योंकि न्यूमरेटर में आ रहा है रूट, तो जीरो तो आ सकते हैं रूट के अंदर, तो ये आएगा टू से इन्फिनिटी बिग ब्रैकेट, इस तरह लिखेंगे। ओके बेटा, एक अगला क्वेश्चन लिखो, एफ एक्स इजकल टू ये लिखा हुआ है, मैंने कहा रूट में आ गया, इसका मतलब इसकी वैल्यू आपकी हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए, यानी greater than equal to zero होनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए। लेकिन ये बेटा न्यूमरेटर में सॉरी डिनोमिनेटर में आ रहा है, अगर डिनोमिनेटर का मतलब अगर ये इक्वल टू जीरो हो गया तो बेटा नॉट डिफाइन हो जाएगा, इसका मतलब यहाँ ओनली क्या आएगा, greater than equal to zero. Same process करेंगे, x square minus four greater than zero, factor बनाया, ये बन गया, ठीक है। अब इसकी वैल्यूज निकालेंगे, इस इक्वल टू जीरो करेंगे, एक वैल्यू माइनस टू आएगा, एक टू आया, वही नंबर लाइन बनाया, इस तरह से देखो ये नंबर लाइन बन गया। छोटी वैल्यू इधर लिख देंगे, बड़ी वैल्यू इधर लिख देंगे, यहाँ एक्स पॉजिटिव, यहाँ एक्स पॉजिटिव, तो यहाँ साइन हमेशा यही चलेगा, फिक्स है, plus minus plus, alternative sign चलेगा, ठीक है बेटा। अब आपके पास क्या आ रहा है यहाँ greater than zero, greater than मतलब पॉजिटिव, पॉजिटिव कहाँ आ रहा है, यहाँ से और यहाँ तक आ रहा है, ठीक है, इन दोनों में आएगा। लेकिन ये ध्यान रखना कि अब आपकी बार मैंने क्या कर दिया यहाँ पर, सेम पिछले क्वेश्चन है, ऐसे लिखा वैल्यूज ऐसे लिखे, लेकिन ब्रैकेट पे ध्यान रखना, इन्फिनिटी तरफ तो हमेशा स्मॉल ये आएगा, ओपन ब्रैकेट ये आएगा। अब यहाँ देखो क्लोज आएगा, ओपन आएगा। देखिए अब आपके पास ये जो फंक्शन था एफ एक्स, ये डिनोमिनेटर में आ रहा है ये, इसका मतलब अगर यहाँ आपने टू रख दिया तो ये क्या बन जाएगा, टू का four, four minus four zero, root zero, one by zero, यानी नॉट डिफाइन, इसका मतलब टू भी नहीं होना चाहिए। इसलिए मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, क्लोज नहीं लगाया, यहाँ भी ओपन लगाया और यहाँ भी ओपन लगाया। ओके बेटा, चलिए आगे चलते हैं। एफ एक्स इजकल टू ये लिखा हुआ है, रूट में वैल्यू आ रही है सेम, इसका मतलब ये डिफाइन कब करेगा, मैंने पहले बताया था ये पॉजिटिव होना चाहिए, इस पॉजिटिव का मतलब ये पूरी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अब इक्वल टू भी आ सकता है क्योंकि न्यूमरेटर में आ रहा है तो न्यूमरेटर में तो जीरो आ सकता है, इसलिए क्या लिखेंगे, this four minus x square greater than equal to zero लिखेंगे, राइट। अब यहाँ ध्यान रखने की बात क्या है कि ये एक्स स्क्वायर नेगेटिव आ गया, मैंने कहा इसको पॉजिटिव बनाना है हमेशा, ताकि आपका जो साइन है प्लस माइनस प्लस वो लगाते चलें। तो यहाँ पर आपके पास ये साइन नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। अगर आपके पास नेगेटिव साइन को पॉजिटिव बनाना है तो स्वाभाविक है आपको माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे माइनस वन से इंटू करेंगे तो ये आएगा माइनस का, ये बनेगा प्लस का, तो प्लस का पहले लिख दिया, माइनस का बाद में लिख दिया। लेकिन इनइक्वलिटीज़ के अंदर ध्यान रखना कि सिंबल बदल जाएगा, ये जो ग्रेटर, ग्रेटर देन का सिंबल था क्या बन जाएगा बेटा, लेस देन। वो आपको पता भी है, जैसे फोर ग्रेटर देन टू है, राइट, माइनस इंटू करो क्या आया माइनस फोर और ये माइनस टू, क्या यही रहेगा? बिल्कुल नहीं रहेगा क्योंकि अब चीज़ें बदल गई है, अब माइनस टू बड़ा हो जाएगा, ये सिंबल हो जाएगा। तो यहाँ यही किया मैंने कि माइनस इंटू किया तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ये सिंबल बदल गया, ये आ गया। अब वही प्रोसेस है बेटा, इसका फैक्टर बनाएंगे एक्स प्लस टू और एक्स माइनस टू, ये हो गया। यहाँ से वैल्यू निकालेंगे एक्स की, एक तो माइनस टू आएगा, एक टू आएगा। यही नंबर लाइन बनाया, यहाँ इन्फिनिटी लिखा या माइनस इन्फिनिटी लिखा, साइन वही बेटा देखो ये पॉजिटिव आ गया यहाँ पे, प्लस माइनस प्लस, ठीक है, और ये माइनस टू छोटी वैल्यू, यहाँ बड़ी वैल्यू। अब यहाँ क्या ध्यान रखना है कि जो हमने जहाँ से वैल्यू एक्स की निकाली थी, यहाँ साइन ये क्या आ गया, less than equal to zero आया। लेस देन इक्वल टू का मतलब क्या होगा बेटा, नेगेटिव वैल्यू। तो यहाँ पर पॉजिटिव नहीं देखना, इसको ध्यान रखना है, नेगेटिव। नेगेटिव कहाँ आ रहा है बेटा, इन दोनों के बीच में आ रहा है।
आ रहा है ना, तो ये नहीं आएगा, मतलब ये नेगेटिव वैल्यू इनको बीच में आ रही है, ठीक है, समझ में आ रहे हो। इस पर ध्यान रखना इससे। अब इसके बाद आप लिखना है माइनस टू और टू लिखना है। अब आपको ब्रैकेट क्या लगाना है बेटा, देखिए इक्वल टू, ये न्यूमरेटर में ओनली, तो इसका मतलब इक्वल टू लगाएंगे और इक्वल टू का मतलब ये सिंबल आएगा इस तरह से। क्यों? क्योंकि आपके पास एफ एक्स कहाँ आ रहा है बेटा, ये न्यूमरेटर में आ रहा है। अगर डिनोमिनेटर में आता तो यहाँ ओपन ब्रैकेट लग जाता। इस तरह क्वेश्चन को करना है। ओके, अब एक लास्ट क्वेश्चन और देखिए, एफ एक्स ये दे रखा है, ये इस पर तो एक्स स्क्वायर है, न्यूमरेटर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ एक्स स्क्वायर माइनस ये नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया तो ये नॉट डिफाइन हो जाएगा, इसे नॉट इक्वल टू जीरो। इसके फैक्टर बनाए, फैक्टर करने से एक्स की वैल्यूज क्या आई, नॉट इक्वल टू थ्री और एक्स की वैल्यू माइनस टू, ठीक है। इसका मतलब एक्स की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, थ्री नहीं होनी चाहिए, माइनस टू नहीं होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ भी हो सकता है। तो क्या लिखेंगे, ऑल रियल वैल्यू माइनस कर देंगे, सिर्फ माइनस टू, सिर्फ ओनली, ध्यान रखना, सिर्फ माइनस टू नहीं होना चाहिए और थ्री नहीं होना चाहिए। देखो इक्वल टू।